तो guys finally मैंने अपने लिए पहला tripod purchase कर लिया है और इसके लिए मुझे pay करना पड़ा 1299 रुपए और इसे मैंने खईदा है Amazon sales से जहां पे इसकी कीमत थी 1500 रुपए बट 200 रुपए का मुझे discount मेला इस वज़े से इसकी कीमत मुझे pay करने पड़ी 1299 रुपए और इस tripod को मैंने ख देखने को मिलेगा तो इस tripod की बात करें तो first look में आपको tripod काफी ज़्यादा पसंद आने वाला है और इसके संग जो ये bag मिलता है इसकी quality काफी अच्छी है तो इस bag में आप जो है अपने tripod को कहीं भी carry कर सकते हैं तो जैसा कि आप देख सकते काफी अच्छी यहां पे आपक आपको मिलेगा जो कि अच्छी बात है यहां पे और जब आप tripod को निकालेंगे तो देखेंगे यहां पे कि जो tripod की quality है वो काफी आपको अच्छी देखने को मिलेगी और अगर हम इस tripod के body के बारे में बात करें तो इसकी जो body बनी हुई है वो aluminium और plastic की बनी हुई है और यहा से अंदाजा लगा सकते हैं कि इस tripod की जो plastic है उसकी quality कितनी अच्छी होगी तो अगर हम बात करते हैं tripod के निचले हिस्ते के बारे में तो आप देख पाएंगे कि तीनो लग में आपको rubber के छोटे-छोटे यह तीन pad मिल जाते हैं जिसकी वज़ए से आपका tripod किसी भी सता पे स दिखा देता हूँ यह धिला होता है तब आपके जो है तीनो लग पास आते हैं जब इसको अगर आप टाइट कर देंगे तो आपके जो है तीनो लग भागेंगे नहीं और एक जगह पे स्थेड़ रहेंगे तो अगर आप इसको lock करने के बाद जो है मैं आपको यहाँ पर जुका हुआ है इसे तरीके का आपको एक और bubble indicator मिल जाता है जो कि आपको यहाँ पे head पे देखने को मिलेगा यह आपका तब काम आता है जब आपने head पे किसी अपने camera को mount कर रखा है या फिर अपने mobile को mount करते हैं उसके बाद आप shot लेने की कोईसी करते है अपर या down side का shot ल आपका camera या फिर mobile holder है उसे आपको लगाना होता है तो अपर side में आप लगा दिए और लगाने के बाद जो है camera या फिर mobile holder लगाने के बाद नीचे आपको जो है और श्तरीके से यहाँ पे tight करना होता है टाइट होनी durasyond आप इस खांचे में वापस से लगा दीजे और लगाने के बाद आपको ये lock को दुबारा से lock कर देना होता है अपर साइड में आपको एक छोटा सा lever मिल जाता है अगर आप इसे ढीला कर देते हैं तो आपका जो head है वो 90 degree तक घूम सकता है पूरे 360 degree तक तो अगर आपको कोई भी ऐसे शॉट लेना है तो आप यहाँ पर smoothly ले सकते हैं और आप अगर चाहते हैं किसी एक जगा पर इसे lock करना है तो उसके लिए आपको ये sliver को दुबारा से यहाँ पर tight कर देना है पूरी तरीके से उसके बाद जो है आपका ये head किसी भी तरफ नहीं घुमेगा कुछ इस तरीके से पूरी तरीके लॉक करने के लिए आपको middle वाला भी लॉक करना पड़ेगा इस tripod का जो handle है वो पूरी तरीके से आप अलग कर सकते हैं अगर आप चाहते कोई दूसा handle यूज करना तो वह भी आप यहाँ पर अलग करने के बाद लगा के यूज कर सकते हैं और इस tripod से अगर आपको लेना है upper और down के smooth shot तो उसके लिए आपको handle को थोड़ा सा loose रखना होगा उसके बाद आप इस तरीके के यहाँ पे shot ले पाएंगे अगर आप handle को थोड़ा सा tight कर देते हैं या पूरी तरीके tight कर देते हैं तो आप जिस च अटा भी सकते हैं मगर इसको lock करने के लिए आपको middle में एक यहाँ पे lock मिल जाता है जिसको आपको tight करना होगा tight करने के बाद जो है इसका जो lever है वो काम नहीं करेगा कुछ इस तरीके से और upper side पे कोई भी weight है तो वो नीचे यहाँ पे नहीं आने वाला है तो इसको unlock करने क काफी ज्यादा help करते हैं इस tripod में आपको एक handle मिल जाता है जिसकी मदद से आप इस tripod को कहीं भी ले जा सकते हैं और यह जो handle काफी ज्यादा मजबूत है तो आप देख सकते हैं कि मैंने इस handle के मदद से पूरे यहाँ पे tripod को उठा रखा है अब बात करते हैं इसके height के बारे हैं उनको पहले unlock करना होगा उसके बाद आपको lock करना पड़ता है अगर आप lock नहीं करेंगे तो यह आपका tripod जो है एक side में खिसक सकता है तो सबसे पहले इसे lock कर लीजे और lock करने के बाद यह आप देख सकते हैं इसकी जो height है अभी वो काफी अच्छी यहाँ पे हो चुकी है तो कुछ इस तरही की height आपको देख सकते हैं और अभी जो है upper side की height बची हुई है तो यहाँ पर अगर इस lever को घुमाते हैं तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जो इसकी height है करीबन करीबन जो है साड़े 5 feet की height आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे तो यह आप easily shoot कर सकते हो और इतनी height जो है काफी ज़्यादा प्रयाप्त है और दूसरे tripod के मुकारबे इसकी height काफी अच्छी भी है तो अगर हम बात करते हैं इस tripod की quality के बारे में तो quality आपको काफी ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाएगी और अगर आप चाहते हैं इसको buy करना त आपको अलग से purchase करना पड़ेगा तो यहां पे से tripod की कीमत जो है आपको 1500 पर पड़ेगी mobile holder आपको अलग से खाइदना पड़ेगा तो guys फिलाल के लिए इस वीडियो में इतनी मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए bye bye